और अगर आपका पेपर वन कंप्लीट नहीं है तो आप हमारे नोट से पढ़ सकते हैं। और अगर आप पीजीटी commerce की तैयारी कर रहे हैं तो, तो पूरा का पूरा बैच अवेलेबल है, जिसमें आपको सिर्फ हमारे नोट्स, हमारे प्रैक्टिस सेट्स, हमारे मॉक टेस्ट और हमारे प्रीवियस ईयर्स सॉल्व करने हैं। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। हाय, आज सुबह से ही हमारे WhatsApp और TELEGRAM GROUP के ऊपर, जिसका लिंक discription में दिया है, उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे सुबह से ही कई सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं क्या सात और आठ तारीख को EMRS का पेपर है, क्या इसमें कोई सच्चाई है, और अगर ऐसा नहीं है तो इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है और इतने कम टाइम में हम तैयारी कैसे करें। तो हाय, मेरा नाम है अक्षय और शुरू करते हैं इस वीडियो को, जिसमें मैं आपको पूरी बात बताने जा रहा हूँ। ठीक है, देखो एग्जाम डेट को लेके आपको जो भी कंफ्यूजन है ना, वो आपने ऐसे ही डाला होगा गूगल पे EMRS की एग्जाम डेट क्या है। नीचे आपको आ जाएगा, यहाँ पे एक वेबसाइट आ जाएगी आपको जो सबसे ऊपर टॉप पे आती है गूगल की तरफ से। <clears throat> वहाँ लिखा रहता है EMRS admit card download, और यहाँ पे आपको दिख जाएगा Nalanda open university. Nalanda open university ने ये बोला है, ओपन यूनिवर्सिटी वो होती है जैसे इग्नू है, ठीक है, वैसे होती है। तो मुझे ये डाउट आया कि भाई नालंदा को हमारे EMRS में क्या इंटरेस्ट हो सकता है, तो हमने इसी वेबसाइट को खोल के आगे देखा। तो इसकी आप वेबसाइट देखिए, एक्चुअली में ये नालंदा की वेबसाइट है ही नहीं, इन्होंने न्यूज़ ऑफ यूनिवर्स, पहली बात तो ये वेबसाइट ही फेक है, इसकी खबर क्या सच होगी। सबसे पहले तो ये वेबसाइट फेक है, ठीक है। उसके बाद अगर आप नीचे आके देखिए, इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर ये दे रखा है सेवन, एट और नाइन अक्टूबर को जो है हमारा EMRS का एग्ज़ाम होना है, ठीक है। और एक चीज़ और आप गौर करिएगा, जब भी आप ये वेबसाइट खोलिएगा आपको दिया होगा EMRS tribal, जो EMRS की ऑफिशियल वेबसाइट है वो दी है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे वैसे ही आपको तुरंत ये वाला जो है लिंक खुल के नज़र आ जाएगा। मतलब आप जैसे ही इनकी वेबसाइट पे दिए गए किसी भी लिंक पे क्लिक करेंगे तो यही खुल जाएगी। तो मैंने सोचा नालंदा नाम की ये जो फेक वेबसाइट इन्होंने बना रखी है, इसका मकसद क्या हो सकता है, ठीक है। आप देख सकते हो न्यूज़ ऑफ यूनिवर्स नाम से है इनकी एक्चुअल वेबसाइट, और नालंदा तो एक्चुअली में एक यूनिवर्सिटी है जो पटना में है, जिसकी ओरिजिनल वेबसाइट ये है, ठीक है। नालंदा की ओरिजिनल वेबसाइट ये है, ये फेक नहीं है, ठीक है, ये ओरिजिनल है। तो ये लोग आखिर ऐसा करते क्यों है, मैं आपको बताऊं। ये लोग कोई भी वेबसाइट बनाते हैं, आप इंटरनेट के ऊपर किसी भी वेबसाइट पे जितने भी क्लिक करोगे ना, क्लिक, तो क्लिक से क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम क्लिक, जित तो क्लिक जितने भी मैक्सिमम होंगे, जितना भी क्लिक का रेट ऊपर जाएगा उतने इनको एडवर्टीजमेंट मिलेंगे, ठीक है। आपने देखा होगा कोई भी वेबसाइट खोलिए, गवर्नमेंट की वेबसाइट में आपको एडवर्टीजमेंट नहीं मिलेगा, लेकिन जो प्राइवेट वेबसाइट है उसमें हमेशा आपको एडवर्टीजमेंट मिलेगा, और एडवर्टीजमेंट से आता है रेवेन्यू, पैसा आता है इनके पास, ठीक है। तो इसीलिए ये इस तरह की खबरें चलाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे उस पर क्लिक करें। अब देखो सेम यही काम एक और वेबसाइट ने करा है, उसका नाम है राज नीट यूजी। इन्होंने एक वेबसाइट बना रखी है, आप देखेंगे जब भी खोलेंगे गूगल के ऊपर तो आपको अपने आप मिल जाएगा EMRS की डेट आप जब भी डालोगे। उनकी भी वेबसाइट पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट दी है EMRS tribal की, ठीक है। लेकिन जब भी आप क्लिक करोगे तो रीडायरेक्ट होके, रीडायरेक्ट, रीडायरेक्ट का मतलब होता है कि आप सेम टू सेम वेबसाइट पे फिर से आ गए, ठीक है, या आपको कहीं और डायरेक्ट करना है तो ये रीडायरेक्ट होके आप सेम टू सेम इसी वेबसाइट पे आ जाओगे जो कि राज वाली है, और इससे इनको मिलेगा क्लिक और इससे इनको मिलेगा एडवर्टीजमेंट। बस आपका कुछ नहीं होगा, लेकिन हाँ इनके पैसे जो हैं वो बढ़ते जाएंगे अपने आप, ठीक है। अब देखिए हम आ जाते हैं EMRS की गवर्नमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये है EMRS की ऑफिशियल वेबसाइट, आप देख सकते हो। इस वीडियो के रिकॉर्ड होने तक 19 सितंबर दिन में 3 बजे जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, अभी तक हमारे पास कोई भी ऐसी जानकारी नहीं है कि आपका पेपर कब हो सकता है। आपको जब भी कोई जानकारी देखनी हो तो आप याद रखिए किसी भी संस्था की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, किसी और वेबसाइट पे रीडायरेक्ट होके मत जाइए, आपको हमेशा फेक इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी, ठीक है। इंटरनेट की दुनिया में बहुत कुछ फेक है। अब देखो यार, इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, सवाल ये उठता है कि अगर सात आठ अक्टूबर को नहीं तो कब तक, ठीक है। अभी तक तो देखो ये सिर्फ अटकलें हैं कि सात आठ अक्टूबर को हो सकता है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो सकता है, ये हो सकता है, ऐसी अटकलें चल रही मार्केट में, लेकिन ऑफिशियली कहीं पे भी ये नहीं दिया हुआ है, ठीक है। अब एग्ज़ाम होने से कम से कम 20 दिन पहले, प्रायर 20 दिन पहले आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि इस दिन एग्ज़ाम है, और लगभग 7 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाता है। ये जनरल रूल होता है, ठीक है। एडमिट कार्ड आपका 7 दिन पहले आ जाता है। अब इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है ये मैं आपको बता दूं। मेरा ये मानना है, मेरा पर्सनली ये मानना है, क्योंकि केवीएस ने केवीएस ने अपना एडवर्टीजमेंट निकाला था पिछले साल दिसंबर में, जनवरी में फॉर्म फिल होना बंद हो गए थे और फरवरी में उन्होंने अपना पेपर करवा लिया था केवीएस वाले, ठीक है। तो EMRS भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है और EMRS का पेपर जो है मेरे हिसाब से हो सकता है जनवरी, फरवरी या मार्च में, या हो सकता है कि इसी साल के दिसंबर में हो जाए। और मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखो अभी ना केवीएस का कुछ पंगा चल रहा है कोर्ट में, केवीएस का कोर्ट में पंगा चल रहा है, उस पंगे को देखते हुए ये लोग जो है अपना पेपर बहुत जल्दी नहीं करवाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। कहीं भी ऑफिशियली नहीं लिखा है, मैं आपको बता दूं ये मेरा एनालिसिस है। मेरा ऐसा मानना है कि पेपर आपका अक्टूबर में हो सकता है हो जाए, नवंबर में मोस्ट प्रोबेबली हो जाए, दिसंबर, जनवरी, फरवरी में ये सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि पेपर हो जाए, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। और आपको तैयारी करते रहना चाहिए। ये बात आती है कि पेपर अगर इतनी पास है तो हम तैयारी कैसे करें, तो देखिए आपकी तैयारी के लिए हमने क्या करा है, आपकी तैयारी के लिए हमने ये कोर्स तैयार करा है अपना, जिसकी फ़ी है सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, ओनली वन थाउजेंड रुपीज़। और मैं आपको बता दूं इसके अंदर जो है आपको सारी बुक्स मिल जाती हैं। देखिए हैंड रिटन नोट्स आपको किसके किसके मिल जाते हैं मैं आपको बता दूं। जो सोशल स्टडीज़ है, जनरल अवेयरनेस, ये सोशल स्टडीज़ और जनरल अवेयरनेस जिसके अंदर हिस्ट्री, सिविक्स, साइंस सारी की सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका इंग्लिश ग्रामर एंड कॉम्प्रिहेंशन, जितने भी रूल्स हैं इंग्लिश के ये आपको मिल जाएंगे।
ट्रिपल सी आई सी टी ये है वॉल्यूम नंबर वन। अभी वॉल्यूम नंबर टू भी हम डेवलप कर रहे हैं, इसमें 300 क्वेश्चन है, लगभग 300 क्वेश्चन वॉल्यूम नंबर टू में भी होगा, ठीक है। उसके बाद आ जाती है आपकी शिक्षण अभिक्षमता यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड। और उसके बाद अगर आप पीजीटी commerce से हैं तो हमारा बैच चल रहा है पीजीटी commerce का, जिसमें मैं आपको बता दूं कि हमने ये बुक प्रिंट करवाई है EMRS PGT और UPTGT के लिए, ठीक है। तो ये जो पहला है पेपर वन, पेपर वन जो है वो आपका हमारे इन सारे नोट से निकल जाएगा। जो पेपर टू है उसमें हम commerce की तैयारी करवा रहे हैं ओनली पीजीटी, ठीक है। उसकी जो फीस है वो है five thousand plus one thousand notes of paper one. बस आपको इतना करना है और आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो अगर आप पेपर वन के नोट्स ले रहे हैं, पेपर वन के, ठीक है, अगर आपका टीचिंग या non-teaching से है और पेपर वन के आप नोट्स ले रहे हो तो आपको केवल और केवल वही नोट्स पढ़ने हैं। लेकिन अगर आप पेपर टू दे रहे हो तो आपका जो भी सब्जेक्ट है, अगर वो commerce नहीं है तो आप अपना सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आपका commerce है तो उसकी क्लासेस हमारी चल रही हैं, फाइव थाउजेंड रुपीज़ उसकी फ़ी है और वन थाउजेंड रुपीज़ नोट की है, ठीक है। और आपको बता दूं commerce में हमारे 45 वीडियो क्लासेस हैं जिनकी ड्यूरेशन 15 मिनट से लेके 40 मिनट तक है, ये आपको सारी देख लेनी है। इसके बाद हमारे प्रैक्टिस सेट आपको सॉल्व करने हैं जो हम लगातार अपने स्टूडेंट को दे रहे हैं, अभी मैं आपको नीचे दिखाता हूँ। उसके बाद आपको हमारे मॉक टेस्ट सॉल्व करने हैं जो कि हमने इस बुक में बना रखे हैं और इस बुक की पीडीएफ हम अपने पेड बैच को प्रोवाइड करते रहते हैं, ठीक है। फिर आपको जो है प्रीवियस ईयर देने हैं जो कि हम आपको प्रोवाइड करते हैं पीडीएफ के रूप में। बस इतना आपको सॉल्व करना है पेपर टू के लिए और पेपर टू आपका यहाँ से हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले भी हमने इसी साल केवीएस में जो है पांच सिलेक्शंस करवाए हैं अपने commerce सब्जेक्ट के पीजीटी। तो कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा जो हमने आपको इसमें ना पढ़ाया हो और आपके एग्जाम में आ जाए। ये कोर्स आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए आप दिए गए नंबर पे हमें WhatsApp कर सकते हैं। अब देखिए ये बुक्स आपको दिखा दे रहा हूँ जल्दी जल्दी जो आपको मिलने वाली हैं। बेसिक बेसिक वो है आपकी social studies, general awareness EMRS के लिए, जनरल साइंस आपको मिलने वाली है। उसके बाद आपको इंग्लिश ग्रामर एंड कॉम्प्रीहेंशन मिलने जा रही है। उसके बाद आपको मिलने जा रहा है टीचिंग एप्टीट्यूड और उसके बाद आपको मिलने जा रहा है ट्रिपल सी और I T I C T course on computer concept और इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के जो नोट्स हैं वो आपको मिलने वाले हैं। और इसके अलावा आपको मिलती है हमारी ये वाली बुक commerce से रिलेटेड, जिसमें commerce का हमने पूरा का पूरा सिलेबस आपका EMRS का बना रखा है। आपको इस बुक के सिवा कुछ नहीं पढ़ना है, बाहर से कोई नोट्स नहीं लेने, आपको हंड्रेड परसेंट हम आपका कवर करवा देंगे। इसके अलावा आपको कहीं नहीं जाना। तो ये स्क्रीनशॉट है हमारे ना पेड ग्रुप का, जिन्होंने भी हमारा पेड ग्रुप ले रखा है तो आप देख सकते हो कि एम सी क्यूज़ पार्ट वन उन्हें उन्हें हमने कल देने शुरू कर दिए थे, क्योंकि हमारी जो अभी तक की सिक्सटी फाइव क्लासेज है वो कंप्लीट होने वाली हैं। अभी तक हमने सिक्सटी क्लासेस कर ली हैं जिसमें से, ठीक है। और आपको बता दूं कि उसके बाद हमने जो है अब इनको एम सी क्यूज़ देने शुरू कर दिए। कल हमने इनको पहले एम सी क्यू दिए थे फिफ्टी टू क्वेश्चन के, आज हमने दिए हैं 47 क्वेश्चन के एमसीक्यू, ठीक है। इस तरह करके हम आपका पहले मैनेजमेंट कंप्लीट करा देंगे, फिर accountancy, उसके बाद जो आपका business Organisation होता है, फिर आपकी जितनी भी चीज़ें हैं स्टैटिस्टिक्स वगैरह वगैरह हम आपकी सारी की सारी इसमें कंप्लीट करवा देंगे। तो ये आप देख सकते हैं आज का एमसीक्यू है जो हमने practice test 2 के नाम से दिया है 19 सितंबर 2023 को। नंबर ऑफ क्वेश्चन 47, टॉपिक जो कवर है वो है principles of management, totally English में, ठीक है। तो ये हमने अपने स्टूडेंट्स को दे रखा है। तो देखिए, अगर अभी भी आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं है और पेपर आपको पता ही है आसपास कभी भी हो सकता है, ये अटकलें सही भी हो सकती हैं, तो आपको बता दूं आप दिए गए इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं, या फिर ये जो आपको नंबर नीचे दिख रहा है eight double zero four seven six five five six three, इस नंबर पे आप हमें WhatsApp कर सकते हैं। अगर आपको कॉल करना है तो सिर्फ इस नंबर पे करिएगा। और अगर आपका पेपर 1 कंप्लीट नहीं है तो आप हमारे नोट से पढ़ सकते हैं। और अगर आप PGT commerce की तैयारी कर रहे हैं तो, तो पूरा का पूरा बैच अवेलेबल है, जिसमें आपको सिर्फ हमारे नोट्स, हमारे प्रैक्टिस सेट्स, हमारे मॉक टेस्ट और हमारे प्रीवियस ईयर्स सॉल्व करने हैं। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। कोई ऐसा क्वेश्चन commerce में नहीं आएगा जो हम आपको पढ़ा के भेजें और एग्जाम में आ जाएं, ठीक है। तो आपका commerce पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से पेपर की डेट कब हो सकती है, और फिलहाल ये ऑफिशियल डेट नहीं है जो भी इंटरनेट पे चल रही है। तो इसी के साथ मिलते हैं आपसे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।